नमस्कार आप देखने विरा 24 न्यूज में स्वाति भारत निर्वाचन आयोग के सचिवने विधान सभा निर्वाचन छेत्र सिमरिया से निर्दली अभ्यर्थी के रूप में निर्वाचन लड़ने वाले निर्वाचन व्यका लेखा निर्धारित अंतिम्ती थी 10 जनवरी 2019 तक प्रस्तुत ना करने पर संसत के किसी भी सदन विधान सभाया विधान परिसर के सदस्त चुने जाने पर तीन वर्ष की अवधी के रिए आयोग की घोशित किया है उन्होंने बताया कि निर्वाचन कारिक्टरम के अनुसार मत गड़ना की तारीक 11 दिसंबर 2018 थी लोग प्रतनी धित अधिनियम के अनुसार निर्वांचन लड़ने वाले प्रतेक अभ्यर्थी को निर्वाचन की तारीक से 30 दिनों के भीतर निर्वाचन व्याय के अपने लेखे की सही प्रति जिला निर्वाचन अधिकारी को दाखिल करनी होती है विधान सभा निर्वाचन छेत्र 79 से मरिया का संबंधित निर्वाचन छेत्र के परिणाम की घोशना 11 दिसंबर 2018 को की गई थी इस प्रकार निर्वाचन व्याय का लेखा दाखिल करने की अंतिम तारिक 10 जन्वरी 2019 थी लेकिन विधान सभात छेट 79 से मरिया का निर्दनी अभ्यर्थी के रूप में निर्वाचन लड़ने वाले ग्राम कठार के रामसा जीवन तिवारी ने निर्वाचन व्याय का लेखा दाखिल नहीं किया अताहराम सजीवन्तिवारी को संसत के किसी भी सदन विधान सभाय या विधान परिसत के सदन से चुने जाने पर तीन वर्ष की अवधि के लिए आयोग घोसित किया है सर्व सुविधायोग नैशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलप्त है नैशनल होस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलप्त करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल होस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 86028859900 पर